बहराइच जिले के करतनिया घाट वन्यजीव प्रभाग छेत्र में तेंद्वे के हमले रुखने का नाम नहीं ले रहे हैं लगातार हो रहे हमलों से लोगों में डर का माहौल है बीती रात घर के बरामदे में सो रहे पांच वर्षी अबालक पर तेंद्वे ने हमला कर गंभी रूप से घायल कर दिया साथ में सो रही मा ने संघर्ष कर बच्चे की जान बचाई आपको बता दें पूरा मामला करतनिया वन्यजीव प्रभाग के सोजौली रेंच की रामपुरवा बनकटी का है घर के बरामदे में जसकरण सिंग पुत्र गुर्मुख सिंग उम्र पांच वर्ष अपनी मा दिल पसीद कौर और तीन बच्चों के साथ घर के बरामदे में मच्छरदानी में सो रही थी तभी रात के लगभग तीन बजे तेंदुए ने अचानक मच्छरदानी में खुस कर पांच वर्षी अबालक जसकरन को दबोच दिया बच्चे के चिल लाने की आवाज सुन साथ में सो रही मा जाग गई और बच्चे को बचाने के लिए तेंदुए से भिड़ गई तभी घर में सो रहे अन्य लोग भी जाग गए और हांका लगाते हुए बच्चों को बचाने दोड़े तभी तेंदुए बच्चे को छोड जंगल की तरफ भाग गया घायल अवस्था में बच्चे को निजी एस्पताल पहुंच आया गया सूचना मिलने पर वनवे भाग के लोग पहुंचे फिर बच्चे की हालत को गंभीर देखते हुए सामुदायक स्वास्थेकेंद्र मोधिपूर परजन ले कर आए जब इसको पगड़ा देखते हुएं तो पूरा गर जेगें तो शोड के बागा है अच्छ बनवी भाग को सूचना थी थी आप लोगों में पहुति अपनवी भाग को लोग आय थे हाँ वाय थी अदिट भाग को लोग अश्टाल में आया थे हज़े है जब एसिटाल में देखती रहिए डीबी भारती समचार नजर हर खबर पर